हे गाइस देखो Happiest Minds जो है वो लगभग थोड़ा बहुत अभी ज़्यादा कंसोलिडेट करना स्टार्ट किया है, जो कि अशोक सोटा जी की कंपनी है। अभी अगर यहाँ पर देखोगे आर एस आई को यहाँ अगर हम टेक्निकली जानने की कोशिश करेंगे पहले इसका चार्ट, तो यहाँ पर देखते हैं पहले स्टॉक देखो आर एस आई यहाँ पर जो है देख सकते हैं क्रॉस हो चुका था, ऊपर जा चुका था। अब इससे क्या हुआ था कि स्टॉक भी देखिए बहुत मतलब एक अपने एक हाई लेवल ही बनाया था, सिक्सटीन हंड्रेड रुपीज़ के आसपास जो है जाने की कोशिश किया था ये स्टॉक। उसके बाद क्या हुआ कि देखो ये थोड़ा बहुत गिरना स्टार्ट हुआ, फिर देखो गिरना स्टार्ट हुआ, अब लोअर लेवल पे आ चुका था। अब ये क्या देखो आर आई सी के बीच में ही ये अप से डाउन अप से डाउन हो रहा, मतलब ये एक कंसोलिडेशन लेवल है। कंसोलिडेशन लेवल कितना दूर तक होगा ये बोलना मुश्किल है, लेकिन ये बोलना आसान होता है कि स्टॉक यहाँ से गिरने का चांसेस बहुत कम होता है आर एस आई को देख के। तो अभी अगर यहाँ पर देखते हैं लगभग पिछले एक महीने का, तो लगभग 45 के आसपास देखने को मिला, क्योंकि बिल्कुल नॉर्मल है। अब नॉर्मल क्यों है कि देखो यहाँ पर जो है ओवरबॉट जोन हो गया था, यहाँ पर ओवरबॉट जोन हो, हो गया था, उसके बाद से देखो फिर करेक्शन देखने को मिला, यहाँ पर देख सकते हैं करेक्ट हो चुका है। अभी ये एकदम आपको मिडिल में देखने को मिला, बीच में देखने को मिला, नहीं ओवरबॉट जोन में है, ना ही बहुत ज़्यादा जो यहाँ पर मैं आपको बोलूँगा ओवरसोल्ड जोन में है, ये आराम से खरीदने का पोजीशन में है अभी ये। और ऊपर से दो और लेवल यहाँ पर आपको देखने को मिला। पहली चीज़ तो यहाँ पर देख सकते हैं current price is more than intrinsic value. अभी जो स्टॉक है ना थोड़ा इंट्रिंसिक वैल्यू से ज़्यादा है, क्योंकि आप देख सकते हैं जब ये दौड़ना स्टार्ट किया था तो डेली बहुत तेज भागता था, बहुत तेज भागता था, तो इस वजह से अभी स्टॉक थोड़ा इंट्रिंसिक वैल्यू से ऊपर है। बाकी सब कुछ एंट्री लेवल भी अगर यहाँ, अगर यहाँ पर अगर हम देखें तो बताया जा रहा है good time to consider as stock is not in overbought zone, जैसे कि मैंने आपको आर एस आई करके दिखाया था, सही है, ओवरबॉट जोन में नहीं है, मैंने आपको दिखाया ना कितना था, लगभग फोर्टी फाइव के आसपास ही था आर एस आई, मतलब एकदम बिल्कुल फिफ्टी फिफ्टी आप खरीद सकते हो, कोई दिक्कत नहीं। लेकिन प्रॉब्लम क्या है, यहाँ पर आपको रेड फ्लैग देखने को मिला, stock is in ASM list में, मतलब सेबी के अंडर है ये कंपनी, अभी जांच हुआ, क्योंकि इतना तेजी से जो स्टॉक भाग रहा था ना, तो इसके ऊपर जांच बैठाया गया, देखा गया। अभी देखो ना ये जो A S M G S M list होता है ना, ये देखो तीन टाइप के होते हैं, तीन टाइप के होते हैं। एक जो होता है एक महीने में भी हो जाता है, कोई नॉर्मल हुआ तो, दूसरा जो होता है तीन महीने के अंदर हो जाता है, और जो तीसरा जो सबसे बड़ा लम-, मतलब बहुत ये होता है ना, ज़्यादा दिनों के लिए होता है, वो सिक्स मंथ के लिए होता है। अगर कोई company A S M G S M group में जाती है तो ज़्यादा से ज़्यादा वो सिक्स मंथ के लिए जा सकती है, याद रखो। मतलब सिक्स मंथ में स्टॉक में कोई भी मूवमेंट देखने को नहीं मिलेगा, केवल अप डाउन अप डाउन, मतलब एक कंसोलिडेशन लेवल में ही देखने को मिलेगा। तो ये अभी तो मैं आपको बोलूँगा वन मंथ के आसपास हो ही रहा, तो थोड़ा अभी और टाइम लगेगा, अभी और टाइम लगेगा, लेकिन यही एक स्टॉक है जो ऊपर नहीं जा पा रहा है इसकी वजह से। और यहाँ पर अगर देखोगे तो जितने एनालिस्ट वगैरह हैं वो बोल रहे हैं भाई फिफ्टी फिफ्टी लेके चलो। फिफ्टी फिफ्टी का मतलब देखो कि स्टॉक दौड़ चुका है, तो अभी बहुत सारे लोग जो ट्रेडर होते हैं, स्पेकुलेटर होते हैं, गैम्बलर होते हैं, वो क्या करते हैं, प्रॉफिट बुक कर लेते हैं और फिर दूसरे स्टॉक को खरीदते हैं और ज़्यादा पैसा हो गया। अगर किसी किसी स्टॉक में प्रॉफिट बुक किया तो और क्या होता है कि फिर वो दूसरे स्टॉक को खरीदते हैं, फिर दूसरे स्टॉक को खरीदते हैं। तो इसी तरीके से यहाँ पर आधा लोग जो है प्रॉफिट बुक करने की कोशिश की है और लगभग फिफ्टी परसेंट एनालिस्ट का मानना है कि आप ऐसे स्टॉक्स में निवेश कर सकते हैं, फिफ्टी फिफ्टी है। और जिस कदर ये स्टॉक ने रिटर्न दिया ना, मैं आपको बोलूँगा अभी थोड़ा सा रुकना चाहिए। पूछो क्यों?
टाटा कंसल्टेंसी सर्विस देखो एक साल में कितना 60 परसेंट का रिटर्न, इन्फोसिस 80 परसेंट का रिटर्न यहाँ पर दिख रहा है, 82 परसेंट है, विप्रो 134 परसेंट का रिटर्न है। ये जो लार्ज कैप वाले स्टॉक है यहाँ देख सकते हैं 66 परसेंट के आसपास दे रहा है। तो ये क्या है ना कि थोड़ा बहुत जो बड़े बड़े अच्छे अच्छे स्टॉक्स हैं ना थोड़ा अच्छा रिटर्न देते हैं। अच्छा का मतलब फिफ्टी परसेंट या हंड्रेड परसेंट के आसपास ही बस। जो टेक महिंद्रा हो गया 90 परसेंट के आसपास। इतना आप सोच सकते हैं कि अगर आप एक IT stock खरीद रहे हो तो एक साल के अंदर लगभग आपको 50 परसेंट से 100 परसेंट के आसपास बेनिफिट देखने को मिलेगा। ये इसका एक रेंज होता। अगर आप चाहते हो कि आपको 200, 300, 400 परसेंट का रिटर्न देखने को मिले तो फिर ऐसा नहीं होने वाला, इतना जल्दी भी कोई प्रॉफिट नहीं देगा। अब देखो जो बड़े बड़े जो एनालिस्ट हैं उनका मानना ये है कि जो IT sector है ना, वो IT sector in next twelve month IT will under perform यहाँ पर आपको बताया जा रहा। अब इसका मतलब ये है कि एक साल तक हो सकता है कि IT sector वाले स्टॉक थोड़ा बहुत आपको परेशान करे, इरिटेट करे, हो सकता है थोड़ा टाइम लग जाए क्योंकि वो भागेंगे नहीं। अगर आप देखोगे टीसीएस तो बहुत धीरे धीरे चलता है कि नहीं है। अभी देख लो विप्रो, इन्फोसिस ही देख लो बहुत धीरे धीरे चलता है, विप्रो भी धीरे धीरे चलता है। तो क्या होता है ना कि कुछ लोग बोलते हैं यार ये एक दो रुपये बढ़ता है तो एक दो महीने में इतना कौन खरीदेगा, है कि नहीं। वो कुछ लोग होते हैं ना ज़्यादा वॉलेटिलिटी को ज़्यादा पसंद करते हैं, जो स्टॉक्स में मान लेते हैं दस बीस तीस परसेंट का तेज़ी देखने को मिले, लेकिन जितनी तेज़ी से वो भागता है उतनी तेज़ी से गिरावट भी तो होती है। तो हो सकता है अगर ये मान लेते कि एक तरीके से सच है, लेकिन फिर भी हैप्पीएस्ट माइंड जैसे स्टॉक्स को नहीं बेचना, लंबे समय तक रखना है, अपने portfolio में लंबे समय तक रखना है। अगर आप लंबे समय तक रखोगे तो ही आपको प्रॉफिट देखने को मिलेगा, वरना फिर आपको नुकसान देखने को मिल सकता है यहाँ पर। अब यहाँ पर देखो ये क्यों बोला जा रहा था यहाँ पर दो प्रॉब्लम। पहली प्रॉब्लम क्या है कि जो जो हमारे मान लेते हैं कि अमेरिका से जो हमारा रेवेन्यू आता है ना, देखो पहले समझते हैं, जो IT company है ना वो भारत देश से नहीं कमाती है, इनका मेन सोर्स ऑफ जो इनकम होता है या प्राइमरी सोर्स ऑफ जो इनकम होता है वो अमेरिका से आता है। अब जैसे विप्रो, इसीलिए भारत सरकार ने ये भी बोला था कि हमें हमारे देश के IT company में बहुत ज़्यादा प्राउड है। अब और भी किसी कंपनी को भी तो बोल सकते थे ना, केवल IT को क्यों बोला गया, क्योंकि वो बाहर से रेवेन्यू लेकर आते हैं हमारे भारत देश में। अब इसकी वजह से ना बहुत अच्छी चीज़ होती है, लेकिन अभी है ना कि लगभग जो है साल दो साल थोड़ा बहुत माहौल थोड़ा ठंडा रहेगा, इस वजह से बोल रहा है कि थोड़ा बहुत कंसोलिडेट करता हुआ नजर आएगा। और दूसरी चीज़ ये भी बताई जा रही है कि 200 million Indian suddenly started to invest in the Apple. अब देख सकते हो एप्पल हो गया, फेसबुक हो गया, ये मतलब वहाँ जो है ना लोग ज़्यादा डायरेक्ट इन्वेस्ट कर रहे हैं। अब जब लोग डायरेक्ट इन्वेस्ट करेंगे तो भाई यहाँ का जो इन्वेस्टमेंट है ना थोड़ा बहुत घटेगा, इंटरेस्ट क्या होगा थोड़ा बहुत घटेगा। अगर मैं आपको बता दूँ अगर मैं आपको बता दूं किसी भी प्रोडक्ट के बारे में आप इन्फॉर्मेशन निकालो, किसी भी प्रोडक्ट के बारे में इन्फॉर्मेशन, अगर आपको नहीं भी पता है किसी भी प्रोडक्ट के बारे में तो आप कहाँ पर देखोगे, गूगल में ही देखोगे ना, याहू में तो नहीं देखोगे, गूगल में देखोगे। कुछ, कुछ भी है तो गूगल में ही देखना है, कुछ भी है तो गूगल में देखना है कि नहीं। अच्छा एक एग्जांपल मान लेते हैं कि आपने एक लैपटॉप या कंप्यूटर लिया, कुछ भी लिया, हो सकता है लाख रुपए, दो लाख या पाँच लाख रुपए का आपने लिया, लेकिन एक कंडीशन है, वो उस कंप्यूटर में या लैपटॉप में गूगल नहीं चलेगा। अब कैसा होगा, बहुत ज़्यादा तकलीफ हो जाएगी, है कि नहीं है। मतलब गूगल कंपलसरी है कहीं पर भी, याद रखो चाइनीज़ फ़ोन भी खरीद रहे हो तो भाई गूगल कंपलसरी है। इससे ये पता चलता है कि गूगल का शेयर का डिमांड कहाँ होगा, गूगल की कंपनी की डिमांड कहाँ होगा। तो ये एक मोनोपोली है। मैं आपको बता दूं, जेफ बेजोस और उसके साथ साथ एलन मस्क ने भी बोला है कि गूगल एक ऐसा पहाड़ है जिसके ऊपर चढ़ा तो जा सकता है लेकिन हिलाया नहीं जा सकता। सोच लो, हालांकि गूगल लगभग नंबर वन पे नहीं है, अभी नंबर वन पे जेफ बेजोस है जो कि अमेजोन है, सेकेंड में एलोन मस्क है जो कि टेस्ला है, ये दोनों है, लेकिन फिर भी वो लोग डरते हैं उनसे। सोचो तो ये क्या होता है ना कि डायरेक्ट यहाँ से डायरेक्ट वहाँ के IT company में इन्वेस्ट करना चाहते हैं। फेसबुक देख सकते हैं, फेसबुक का कोई कॉम्पिटिटर ही नहीं है, फेसबुक ने व्हाट्सअप को भी खरीद लिया। तो ये बड़े बड़े प्लेयर हैं वहाँ के। एप्पल देख लो, अब भाई एप्पल का भी बहुत ज़्यादा डिमांड है इस वजह से। तो इसीलिए बताया जा रहा है कि नेक्स्ट ट्वेल्व मंथ जो हो सकता है थोड़ा बहुत थोड़ा बहुत आपको फेस करना पड़े, क्योंकि the way मान लेते हैं कि रुपी और डॉलर जैसे बिहेव कर रहा है, इसके ऊपर भी थोड़ा टाइम लग जाएगा। तो कोई दिक्कत की बात नहीं है, अगर IT sector में ऐसा भी देखने को मिलता है तो वेट करने के लिए तैयार हैं। और देखो इन्वेस्ट करके रहो, ग्राउंड के अंदर रहोगे तो ही आप जीतोगे, ग्राउंड के बाहर अगर आप चले गए कितने अच्छे भी प्लेयर हैं तो भाई आपको काउंट नहीं किया जाएगा। समझ लो विराट कोहली अगर इतना अच्छा प्लेयर है, अगर बोल देगा भाई मैं तो ग्राउंड के अंदर आके नहीं खेलूंगा, मैं बाहर ही खेलूंगा, ऐसा नहीं हो सकता। ग्राउंड के अंदर ही रहना पड़ेगा तो ही आप खेलोगे। भाई सारे प्लेयर्स अंदर हैं तो आपको भी अंदर रहना पड़ेगा ना, तो इसीलिए Market के अंदर रहोगे तो ही पैसा कमा पाओगे। अगर आप ये सोच रहे हो भाई मैं एक साल के लिए तो पैसा निकाल लूँगा और निकालने के बाद मैं कैश में रखूँगा, रिजर्व में रखूँगा और जब एक साल हो जाएगा तो खरीदूंगा, तो कुछ नहीं होगा, बेनिफिट नहीं हो सकता उतना ज़्यादा। हो सकता है स्टॉक भाग जाएगा या कोई प्रॉब्लम देखने को मिल जाएगी, इसलिए बस तैयार रहो, इतना ही अच्छा रहेगा। तो और अगर आप स्टॉक Market में नए हो, अपने डीमेट अकाउंट वगैरह ओपन करना चाहते हो तो आप अपने डीमेट अकाउंट एंजल में ओपन कर सकते हो, जहां पर आप एनएससी, बीएसई, म्यूचुअल फंड कुछ भी खरीद सकते हो, कोई टेंशन की बात नहीं है। और सबसे बड़ी चीज़ जो चार्जेस वगैरह हैं बहुत छोटे हैं, डीमेट अकाउंट तो बिल्कुल फ्री, डिलीवरी चार्जेस फ्री, केवल ट्वेंटी रुपीज़ लगता है, वो भी इंट्राडे में जो हर जगह देखने को मिलता है। सबसे बड़ी चीज़ मैं आपको बता दूँ, एंजल एंजल वन बन चुका है, यहाँ पर आप और आपका पैसा दोनों सेफ रहता है। अनजान जगह पर डीमेट अकाउंट ओपन ना करें, नहीं तो कार्वी ब्रोकरेज जैसे हो सकता है कि आपके साथ फ्रॉड करे आपका पैसा और डीमेट अकाउंट लास्ट टाइम जैसे फिर कुछ भी हो सकता है। इसलिए अच्छी जगह डीमेट अकाउंट ओपन करें जहां पर आपको सेफ्टी फील हो रहा हो। तो ये एंजल अब एंजल वन बन चुका है, यहाँ पर देख सकते हैं नंबर वन स्टॉक ब्रोकर्स देखने को मिला, यहाँ पर आप और आपका पैसा दोनों सेफ होता है। तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, मिनटों में जाके अपना डीमेट अकाउंट ओपन कर सकते हैं।